प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप खैरियत से होंगे, खुश होंगे। आ, तो चले बच्चों, आज हम Urdu पढ़ेंगे, ठीक है। तो जैसे कि हम दूसरा सबक जो पढ़ रहे थे, हाँ, नमाज़, जिसका नाम है नमाज़, ठीक है। तो ये सबक नंबर दो है। तो ये हमने पढ़ा, इसमें हामिद है, उनकी अम्मी है, अब्बू है और उनकी बहन है, ठीक है, जिसका नाम फ़राह है, ठीक है। तो ये हमने सबक पढ़ा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ेंगे, तो हम इसके क्वेश्चंस जो है वो पढ़ेंगे। यहाँ पे मश्क है, तो आप सारे जो हैं आप पेज नंबर सिक्सटीन निकालेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे पढ़ूँगी, पूरे जुमलों में सवालात के जवाबात ज़ुबानी दीजिए। तो प्यारे बच्चों, ये जो सवालात है हमें क्या करना है, ये ज़बानी में आपसे सुनूँगी, ठीक है। तो इनके जवाबात जो है ज़बानी देने हैं। तो हम पढ़ेंगे। पहला जो है, हामिद अब्बू के साथ कहाँ गया था? प्यारे बच्चों, कहाँ गया था हामिद अपने अब्बू के साथ? हाँ, तो जैसे आपको भी पता है कि हामिद अपने अब्बू के साथ फजर की नमाज़ पढ़ने गया था। कहाँ गया था? फजर की नमाज़ पढ़ने गया था। या आप ये भी कह सकते हैं कि हामिद मस्जिद में अपने अब्बू के साथ फजर की नमाज़ पढ़ने गया था, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा है, हामिद की अम्मा ने घर पर क्या बनाया था? तो जैसे आपको ही आपको भी पता है कि जैसे वो वापस आए वहाँ से नमाज़ पढ़ के, तो हामिद की मम्मा जो है आ, उन्होंने क्या बना के रखा था? हाँ, हलवा बना के रखा था। आया समझ? हाँ, बहुत ही आसान सा सवाल था। तो अब है तीसरा सवाल, हामिद की अम्मा ने सुबह की नमाज़ को क्या कहा? तो अगर आप ध्यान दें कि हमने क्या पढ़ा था, आ, मतलब कि हामिद की अम्मा जो है या मम्मा उनकी जो है, उन्होंने सुबह की नमाज़ को क्या कहा था? हाँ, उन्होंने हाँ, सुबह की नमाज़ को फजर कहा था, है ना। तो ये आपको भी पता है, आपने अच्छे से पढ़ा है। फिर है अगला सवाल, फ़र्ज़ किससे किसको कहते हैं? तो प्यारे बच्चों, हमने ये भी पढ़ा है कि फ़र्ज़ किसे कहते हैं। तो जो हमारे अल्लाह पाक ने हुक्म दिया होगा तो हम उसे फ़र्ज़ कहते हैं। यानी कि जो अल्लाह ताला ने हमें काम करने को दिया है उसको हम अल्लाह का हुक्म मानते हैं और वो फ़र्ज़ होता है, है ना। जो काम हमें ज़रूरी करना होता है क्योंकि वो अल्लाह का फ़र्ज़ है, अल्लाह का हुक्म है। हलवा खाने के बाद।
हामिद ने मम्मा से क्या कहा? आपको भी पता है, जब वो हलवा खाने बैठ गए, उन्होंने हलवा खाया तो हामिद ने अपनी मम्मा से कहा कि आपने फ़रहा के लिए हलवा रखा है ना? तो उन्होंने पूछा हाँ तो उन्होंने कहा कि हाँ अगर अगर हम सब भी खाएँ तो तब भी आ, मतलब फ़रहा के लिए बचेगा अगर वो भी खाए तो तब भी बहुत हलवा बचेगा। तो इसका जवाब क्या आएगा? फ़रहा क्या आपने फ़रहा के लिए भी हलवा रखा है? तो फिर अगला सवाल है वो मस्जिद क्यों गया था? आ, क्यों गया था हामिद मस्जिद? क्योंकि आ, वो नमाज वो फजर की नमाज़ पढ़ने गया था। हलवा क्यों बना था? हलवा इसलिए बना था हाँ क्यों? हाँ क्योंकि आज हामिद ने पहली बार फजर की नमाज मस्जिद में अदा की है है ना? तो इसीलिए हलवा बना था इसी खुशी में। तो ये जो बाकी के क्वेश्चंस हैं ये आ, नोट्स में होंगे ठीक है? तो ये पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। खाली जगहों को पुर कीजिए। तो यहाँ पे जो है खाली जगहें हैं ये सबक में से ही कुछ उठाए हैं कुछ जुमले उठाए हैं जो कि मतलब हमें मुकम्मल करने हैं है ना? तो मैं पढ़ूँगी यहाँ पे दिन में हर मुसलमान पर डैश वक्त की नमाज़ें डैश है। ठीक है आपको भी पता है कितनी नमाज़ें होती है पाँच वक्त की नमाज़ें और हर मुसलमान पर वो क्या है? फ़र्ज़ है है ना? तो पहले को क्या आएगा? मैं यहाँ पे लिखूँगी। खाली जगहों को पुर कीजिए, ठीक है? दिन में हर मुसलमान पर पाँच। पाँच। वक्त की नमाज़ें क्या है? फ़र्ज़ है। फ़र्ज़ है, ठीक है? तो ये पहले डैश को आएगा, ये दूसरे डैश को आएगा। फिर है दूसरा सवाल, नमाज की बरकत से हमें भी डैश करने का मौका मिला। नमाज की तो ये जो सेंटेंस है, ये जो ये जुमला है, ये भी इस सबक में है। तो ये किन्होंने कहा था? हामिद के अबू ने। नमाज की बरकत से हमें भी मुंह मीठा करने का मौका मिला। मुंह मीठा लिखेंगे। दूसरे का जवाब जो है वो है मुंह मीठा। मीठा, ठीक है। तो फिर है तीसरा सवाल, ज़ोहर और मगरिब के दरमियान जो नमाज अदा करते हैं उसको क्या आ, उसको डैश कहते हैं। क्या कहते हैं जो ज़ोहर और मगरिब के दरमियान की नमाज होती है? हाँ, वो क्या होती है? असर होती है। उस नमाज को हम असर कहते हैं। तो तीसरे को आएगा असर, ठीक है। फिर है अगला सवाल, सुबह की नमाज़ को डैश कहते हैं, आधी रात के बाद की नमाज़ को डैश कहते हैं। हाँ तो जो आ, हम सुबह नमाज़ पढ़ते हैं उसका नाम क्या होता है? फजर, है ना, फजर। और जो हम आधी रात के बाद पढ़ते हैं, है ना, तो उसको क्या कहते हैं? हाँ हाँ शाबाश, उसको उसको कहते हैं तहज्जुद। ठीक है, तो पहले को क्या आएगा? सुबह की नमाज़ को हम फजर कहते हैं, है ना, तो फजर हम ऐसे लिखेंगे। और जो हम आधी रात के बाद नमाज़ पढ़ते हैं उसको क्या कहते हैं? तहज्जुद कहते हैं। आया समझ? तो अब आगे बढ़ेंगे। जिस पर हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डैश किया उसको डैश कहते हैं।